अलो गाईज अन वेल्कम बैक तो दे चैनल इस इस मंजीत सिंग और वाचिंग बिली राइट बटा सो गई आप सबस्क्राइब एक नहीं वीडियो में फ्रेंट्स यह वाली बाई क्या दे चलो मैं बता देता हूं यह एक्शुली पैसन प्लो है जो पुरानी वाली थी बिल् कि अब वोज चैनल पर नहीं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करेजिए उसके बगर में जो बेल आइकन से प्रेस करके अल्युक्राइब सेलेक्ट करनेजिए ताकि जब कभी भी मैसी वीडियो दाहूं तो आप सब को इसकी नोटिक्राइब इसमीं मिल पाए ओके तो क्या हम तो यह है अपनी पुरानी प्लस हो गई है यहां पे देखिए यह है पैसन प्लस बाइक वही है थोड़ा बहुत इसमें चेंज किया गया है इसमें क्या कुछ एड़ किया गया है वो मैं दिखाऊंगा तो पहले तो आप देख लीजे पुरी बाइक को यह कुछ ऐसा है काफी अच्छा लगता है और प बहुत जाते हैं इसको यूज करते थे अपने प्रसनल लाइफ में यह इसका टेल सेक्शन है और मतलब कैसी लगती है आप सब में कमें स्क्रिक्शन बताएगा मुझे तो अच्छी लगी है सो चलिए अब स्टार्ट करते हैं फ्रंट से सो यहां पे आपको एक लोगो मिल ज देक्शन हो द defense से देख लिजें और इस से इसके टाइरट आपको इसमें ट्यूब्लेस टाइर मिल जाते हैं इसका साइज आपको बता देता हूं है इसमें आपको 80 एंडड़ 18 सेक्शन के आपको इसमें अलवायविल मिल जाते हैं और यहां पर आपको च्टिकर का भी यू FI engine के साथ आ रहे है यहाँ पे लिखा हुआ भी है इसका जो engine आपको 100cc की पहले भी आते थी अभी भी 100cc ही है इसका जो power है आपको 8.2 PS मिल जाता है at 8000 RPM Rock जो है आपको इसमें 8.05 Nm देखने को मिल जाता है at 6000 RPM यह बाइक जो है 4-speed gearbox के साथ पहले भी आती थी अभी भी 4-speed gearbox के साथ आती है अच्छा एक चीज इसमें add-on किया गया है इसमें आप side stand engine cut-up switch add कर दिया गया है जैसे ही आपकी बाइक जो है side stand पे रहेगी तो यह start नहीं होगी आगे नहीं जाएगी यह इसका अच्छा मतलब feature लगा यहां पे i3s मिल जाता है i3s का भी मैंने proper video बनाया है अगर आप उस जानते नहीं i3s क्या होता है i3s के बार में अगर आप लोगों को जानना है तो i button में उपर यहां पर link आ रहा होगा या फिर video के end screen में आपको मिल जाएगा आप वहां जाकर करके i3s को समझ सकते है सो चलिए अब मीटर की बात करते हैं तो पहले जैसे मीटर आती थी सेम रखा गया है analog प्लस डिश्टल मीटर इसमें कुछ चीज एड़ किया गया है यहां पर आपको इंजन माल फंक्शन साइड इस्टेन यह आपका i3s हो गया ठीक है यह अनलोग प्लस डिश्टल यहां प सो एक बार फिर से देख लीजे लाइट के वज़से सायद प्रॉपर नहीं दिख रहा होगा सो चलिए यह हो गया यहां पर हैंडल की बात करें तो यह कुछ ऐसा इसका हैंडल है और यहां पर आपको हाई बीम लो बीम का यहां पर स्विच मिल जाता है यह आपका पास स्व चोंगे यह आपका होड्न हो गया आपको राइट हैंड़ साइड यह आपका सेलफ स्टार्ट मिल जाता है यह जो है इंजिन आपको बीए सिक्स फेस्टु आती है जैसा कि यहां पर लिखा हुआ है इसमें एथनल ट्वेंटी परसेंट ऐसा कुश इसका यह है यहां पर जो हां इसे प्रॉपर यह लोग सो देखने में तो साइड प्रोफाइल बहुत अच्छी लगे मुझे प्यारी लग रही है याद आ गया बहुत दिन हो गया था इसको देखे वे सो इस सेट आपको एफाई की बैजिंग यहां पर किक मिल जाता है यह आपका रियर ब्रेक पैड रख लेते हैं तो यहां पर अपको इसका कुछ ऐसा आगल स्ःष्च यहां आपका टेल लेंब इसा। यह आपको इसका कुछ देजाइन है सब्सक्क्राइब तो यह जो दोनों आपको इसमें IBS टेक्नोलोजी के साथ आती है इस वाले में आपको डिस्क ब्रेक नहीं मिलता है तो यह चीज आप ध्यान रखेगा डिस्क लेना होगा तो अभी जो न्यू वाला जो पैसन प्रो है वह आप लेंगे तो इसमें आपको डिस्क का उप्शन मिल जाता है तो यह ब्रेक काफी अच्छी है क्योंकि IBS आप जानते ही हो इंटिगेटर ब्रेकिंग सिस्टम अच्छा एक और चीज में बता दू इसमें यह जो नया टूल बोक्स एड किया गया है जो सबसे पहले वाला जो पैसन पो था उसमें आता था बीच वाले में नहीं था लेकिन इस व है बालवाइव जाते है जो ओबर ओल यह बाइक कैसी है क्या है लगबग जान गया है यहां पर आपको यह नॉर्मल सा सश्पेंशन मिल जाता है आपको chain के लिए chain कोवर भी मिल जाता है ड्ल स्टम मिल जाता है जो मोटा मोटी जो भी था इस वादे मैंने बता दिया ग्रेबर मिल जाता है लगबग उसी तरह की बाइक है थोड़ा सा इसको डिजाइन किया गया है एक और चीज में एड किया गया है वो क्या है यहां पे अब आप मोवाइल वगरा चार्ज कर सकते हैं एक चार्जिंग सौकेट अब मिल जाता है जो कि लगबग ठीक ठाक है क्यो अब में बात कर लोड़ा है टैंक आपको 11 लिटर की मिल जाती है और इसमें आप माइलेज आराम से 65 प्लस की निकाल सकते हैं पहले जो लोग चलाते हैं उनको पता ही होगा क्या है इसका जो सीट हाइट है यह जो आपका मतलब इसका सीट हाइट है आपको 790 mm की सीट हाइट मिल जाती है और इसका जो वेट है कर वेट वह आपको 115 केजी की टूटल इसकी कर वेट है लगबग उतना क्या बहुत जादा भारी भी नहीं है लगबग इसका वेट भी लगबग ठीक ठाक है तो अब बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस कितने इसका दाम कितना है तो इसका एकशोरूम प्राइज जो है 76,131 है मतलब 6,121 एकशोरूम है तो आप लोग अपने सिटी अपने स्टेट के साथ से देख लिजेगा ओके तो गाई चलिए यही था ओबरॉल पैसन प्लस के बार में मुझे बार बार मेरे मुझे पूरो निकल रहा हाला कि यह पैसन प कर दीजे प्लीज जितना जल्द हो सके अपने चैनल को 100 के तक ले जाना है अगर आप यह बाइक को खरीदना चाहते हैं पर्चेस करना चाहते हैं तो आप पार्टली पूत्रा हीरो विजीट कर सकते हैं यहां का जो है फूल एड्रस और फोन नंबर आपको नीचे डेस्क्र कर दो जाएका